व्हाट्सअप एवरीवन, कैसे हो आप सब? So I hope you all are fine. तो हम लोगों ने नया चैप्टर अभी स्टार्ट किया था which is applications of time speed and distance, और उसके टॉपिक वाइज हम क्वेश्चंस को कवर कर रहे थे। सो, पहले हमने सर्कुलर मोशंस कवर किया, उसके practice exercise questions, and then हमने स्टार्ट किया था टॉपिक ट्रेन्स, ठीक है, एंड उसके प्रैक्टिस एक्सरसाइज क्वेश्चंस हमने स्टार्ट किए थे। सो टेंथ तक ऑलरेडी हम कर चुके हैं एंड अब हम स्टार्ट कर रहे हैं from question number 11। So let's read. Two trains 170 meters and 130 meters long run at the speed of 20 meter per second and 40 meter per second respectively in opposite direction on parallel tracks. The time in seconds which they take to cross each other is okay. तो अब सिनेरियो क्या दे रखा है, दो ट्रेन्स हैं, एक 170 मीटर्स लंबी, एक 130 मीटर्स लंबी, दोनों एक दूसरे को क्रॉस करती हैं ऑपोजिट डायरेक्शन में चल के, ठीक है, एक यहाँ से आ रही है और एक यहाँ से जा रही है, दोनों की स्पीड्स हमें गिवन है। बस हमसे ये पूछा है कि कितने टाइम में ये दोनों ट्रेन्स एक दूसरे को क्रॉस कर लेंगी। सो, मैं ये सिनेरियो ड्रॉ कर देता हूँ। सो, एक ट्रेन है ये है जो कि लेफ्ट टू राइट जा रही है, ठीक है, एंड एक ये ट्रेन है जो कि राइट टू लेफ्ट जा रही है, ठीक है। सो बेसिक हम फॉर्मूला वही लगाते हैं, distance equals to speed into time, correct. अब इन दोनों ट्रेन ने डिस्टेंस कितनी ट्रैवल करी एक दूसरे को क्रॉस करते समय, वो देखने के लिए मुझे एक ट्रेन को स्टेशनरी मानना पड़ेगा। मैं मान लेता हूँ ये जो ट्रेन है वो स्टेशनरी है और ये मूविंग है, ठीक है। तो मैं कब बोलूँगा कि इस ट्रेन ने इस ट्रेन को क्रॉस कर लिया? भाई जब ये ट्रेन जो है ये इस ट्रेन के लेफ्ट हैंड साइड पे है, जब ये राइट हैंड साइड पे आ जाएगी तो भाई मैं बोल दूंगा कि इस ट्रेन ने इसको क्रॉस कर लिया, करेक्ट। ये यहाँ से यहाँ पे आ गई, तो एक्चुअल में इस ट्रेन ने कितना डिस्टेंस कवर किया इस ट्रेन को क्रॉस करने के लिए? सो ये डिस्टेंस था इतना। अब ये डिस्टेंस अगर आप ध्यान से देखो तो ये किसके इक्वल है, ये यहाँ से लेके यहाँ तक तो लेंथ ऑफ ट्रेन 2 है ये वाली, और यहाँ से लेके यहाँ तक तो लेंथ ऑफ ट्रेन 1 है। तो इसका मतलब जो ट्रेन्स एक दूसरे को क्रॉस कर रही हैं, एक्चुअल में क्रॉस करते समय उन्होंने जो डिस्टेंस कवर किया है वो इन दोनों ट्रेन्स की लेंथ थी, है ना। सो डिस्टेंस कितना हो गया, length of train 1 plus length of train 2 equals to. अब स्पीड हम कौन सी कंसीडर करेंगे, क्या पहले वाली ट्रेन की स्पीड कंसीडर करेंगे या दूसरी वाली ट्रेन की स्पीड कंसीडर करेंगे? वही दोनों की करनी पड़ेगी क्योंकि दोनों मूविंग है। और जब दोनों स्पीड्स होती हैं तो हम स्पीड्स कौन सी यूज़ करते हैं, रिलेटिव स्पीड। और रिलेटिव स्पीड का मतलब क्या होता है, speed of one moving object with respect to another, है ना। सो जैसे इसकी स्पीड है 20 मीटर पर सेकेंड एंड दूसरे की स्पीड है 40 मीटर पर सेकेंड, तो रिलेटिव स्पीड कितनी हुई? कि भाई इसकी स्पीड तो 20 की है, लेकिन इसके रिस्पेक्ट में इसकी स्पीड होगी 60 की। जैसे आप ट्रेन में सफ़र करते हो, है ना, और आप जैसे इस ट्रेन में बैठे हुए हो, यहाँ पर आप बैठे हुए हो, ठीक है। अब ये ट्रेन आपकी लेफ़्ट टू राइट जा रही है और आप अपनी विंडो से देख रहे हो एक और ट्रेन जा रही है फ्रॉम राइट टू लेफ़्ट, और वो कितनी तेज़ हमें दिखती है ट्रेन, ऐसा लगता है भाई ट्रेन तो बहुत ही तेज़ चल रही है, लेकिन इन रियलिटी वो ट्रेन उतनी तेज़ नहीं चल रही होती जितनी आपको लगती है। वाई? क्योंकि आपकी ट्रेन भी इस तरफ जा रही है और वो ट्रेन इस तरफ आ रही है, तो स्पीड्स जो होती हैं वो प्लस हो जाती हैं ऑपोजिट डायरेक्शन में। तो वैसे तो इसकी स्पीड 40 मीटर पर सेकेंड है, लेकिन इसके रिस्पेक्ट में अगर यहाँ पे कोई व्यक्ति बैठा होगा तो इसके रिस्पेक्ट में इसे वो 60 मीटर पर सेकेंड की दिखेगी। That is relative speed, ठीक है। अब यही सेम डायरेक्शन में होता, आपने सेम डायरेक्शन में भी ट्रेन से सफ़र अब कभी ना कभी किया होगा और ट्रेन्स को देखा होगा, सेम डायरेक्शन में चल रहे होते तो हमें लगता है कि यार ये ट्रेन तो बहुत स्लो चल रही है। असल में स्लो नहीं चल रही होती सामने वाली ट्रेन, लेकिन उसके रिस्पेक्ट में वो सेम डायरेक्शन में जब चल रही होती है तो वो बहुत हमें हल्की दिखाई देती है। सो रिलेटिव स्पीड है speed of one moving object with relation to another. तो अब क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में है तो हमें पता है ऑपोजिट डायरेक्शन में हमेशा स्पीड को ऐड करते हैं। इसे याद भी कर लो कि जब भी ऑपोजिट डायरेक्शन हो तब हम ऐड करेंगे, एंड जब सेम डायरेक्शन में ट्रेन्स मूव कर रही हो तो हम सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। सो हम स्पीड कौन सी कंसिडर करेंगे? Speed of train one plus speed of train two, okay, multiplied by time. इतना समझ में आ गया। अब ये तो मैंने डायग्राम बनाया आपको एक्सप्लेन करने के लिए, लेकिन क्योंकि यहाँ पे चार्ट भी गिवन था एंड मैंने आपको पिछली वीडियो से भी ये चार्ट का समझाया था। देखो ये हमें केसेस दे रखे हैं, देखो ये हमें केसेस दे रखे हैं कि जो मूवमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट है वो स्टेशनरी है या मूविंग है और क्या उसकी लेंथ है कि नहीं, उसके हिसाब से ये फॉर्मूलाज हैं। अब ये जो हमारा केस था, क्या ये जो दूसरा ऑब्जेक्ट है जिसे ट्रेन क्रॉस कर रही है वो मूविंग है या स्टेशनरी है? ऑफकोर्स मूविंग है भाई, दूसरी ट्रेन है तो मूविंग में आया है ना। Then in opposite direction है, ऑपोजिट डायरेक्शन, then क्या उसकी लेंथ है? बिल्कुल है, कोई पोल नहीं है, कोई ह्यूमन बीइंग नहीं है, पूरी पूरी ट्रेन है तो उसकी लेंथ है भाई। तो फिर हम कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे? तो ये वाला फॉर्मूला है। तो जब हमें ये टेबल याद हो जाएगा ना तो क्वेश्चंस विद इन सेकेंड्स होने लगेंगे, तो बार बार हमें सोचना नहीं पड़ेगा ये फॉर्मूला लिखने के लिए। अभी देखो हम, मैंने जो फॉर्मूला लिखा है ये सेम ही तो है, L T plus L O equals to T into S T plus S O, है ना। यहाँ पे एस ओ क्या है? स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट। यहाँ पे मैंने एस टी टू लिखा है क्योंकि ट्रेन टू है, वरना फॉर्मूला सेम है। तो अब ये हमें बार बार ड्रॉ नहीं करना पड़ेगा, हम डायरेक्ट फॉर्मूला से भी देख सकते हैं। So do consider this table. So back to the question. अब क्वेश्चन में हमें गिवन क्या क्या था? दोनों ट्रेन्स की लेंथ हमें गिवन थी, that is 170 metres plus 130 metres equals to speed कितनी थी? 20 metre per second and 40 metre per second, ये भी ऐड कर देंगे।
multiplied by time हमसे पूछा था भाई कितने टाइम में ये दोनों ट्रेन एक दूसरे को क्रॉस कर लेंगी। तो ये कितना हो गया 300 equals to 60 into T. So T कितना हो गया 300 अपॉन 60, सो 6 टाइम्स 5, तो टाइम आपका कितना आ गया 5 seconds is your answer, option number A. Now question number 12. A 600 meter long train crosses a platform in 36 seconds, while it crosses a single pole in 18 seconds. What is the length in meters of the platform? Okay, हमें प्लेटफॉर्म की लेंथ पूछी है और ये बता दिया गया है कि 600 मीटर लंबी ट्रेन जो है वो उस प्लेटफॉर्म को 36 सेकेंड्स में क्रॉस कर लेती है। तो पहले भाई प्लेटफॉर्म वाले सिनेरियो बनाते हैं, वही हमसे पूछा है। तो एक ही ट्रेन थी, ठीक है, अब ये एक प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर रही है। अब हम कब बोलेंगे कि इस ट्रेन ने इस प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर लिया? जैसे हमने ऊपर वाले एग्जांपल में बोला था कि जब ये ट्रेन पूरी एल एच एस से आर एच एस में शिफ्ट हो जाए तो हम बोलेंगे कि इस ट्रेन ने इस, अ, प्लेटफॉर्म को क्रॉस कर लिया। तो डिस्टेंस कवर्ड कितना हुआ? अगर हम इसके पीछे वाले हिस्से से देखें तो यहाँ से लेके यहाँ तक, आप आगे से भी कर सकते हो, बात एक ही है। तो ये जो डिस्टेंस है वो कितना है? ये है length of train plus length of the platform. Okay, so वही हमारा यूनिवर्सल फॉर्मूला है, distance equals to speed into time. Distance तो हमें पता चल गई कि this is length of train plus length of object equals to speed किसकी कंसिडर होगी? ऑब्वियसली ट्रेन की, क्योंकि प्लेटफॉर्म की कोई स्पीड नहीं है, है ना। So speed of train multiplied by time, ठीक है। सो लेंथ ऑफ ट्रेन हमें गिवन थी 600 metres and length of platform हमें पूछा था, मैंने मान लिया x equals to speed of train भी हमें गिवन नहीं है, मल्टीप्लाइड बाय 36 सेकेंड्स टाइम हमें गिवन है। अब एक इक्वेशन दो वेरिएबल ये सॉल्व तो हो नहीं पाएगा, इसलिए हमें दूसरी सिचुएशन भी दी थी कि वही ट्रेन अगर एक सिंगल पोल को क्रॉस करती है तो 18 सेकेंड में क्रॉस कर लेती है। तो अब ये सिचुएशन भी देख लेते हैं। ये ट्रेन है, ठीक है, अब ये ट्रेन एक पोल को क्रॉस कर रही है। अब हम कब बोलेंगे इस ट्रेन ने इस पोल को क्रॉस कर दिया? जब ये ट्रेन इस पोल के एल एच एस से आर एच एस पे आ जाए, करेक्ट। तो इस ट्रेन ने कितना डिस्टेंस कवर किया यहाँ से लेके यहाँ तक आने में? ऑब्वियसली जितनी ट्रेन की लेंथ है उतना ही डिस्टेंस उसने कवर किया है ना, यहाँ से यहाँ तक आने में। So distance equals to speed into time में डिस्टेंस यहाँ पर है length of train equals to speed, तो स्पीड ऑफ ट्रेन ही है क्योंकि pole is stationary into time. So length of train is हमें गिवन था 600 metres equals to speed of train हम इससे निकाल लेंगे मल्टीप्लाइड बाय, भाई लिखा है 18 सेकेंड्स में क्रॉस कर लेती है। सो स्पीड ऑफ ट्रेन कितनी हो गई 600 बाय 18।
So six times hundred and six times three. So इसे डेसिमल में नहीं करते, इसे अभी इतना ही रखते हैं, hundred upon three metre per second. ये हमारी स्पीड आ गई। इसको हम पुट कर देते हैं इस इक्वेशन में। So six hundred plus x equals to hundred upon three into thirty six. So three times one, three times two. So हमारा एक्स कितना आ गया, ये बारह सौ आ जाएगा minus six hundred. So x equals to six hundred metres is our answer. तो आपके प्लेटफॉर्म की लेंथ आ गई six hundred metres, option number D. Now question number thirteen. Two trains are moving in opposite direction at speed of 70 kilometers per hour and 80 kilometers per hour respectively. Their lengths are 1.20 kilometers and 0.8 kilometers respectively. The time in seconds taken by the slower train to cross the faster train in seconds is? Okay, तो अभी सेम क्वेश्चन है इलेवेंथ जैसा, लेकिन यहाँ पे ट्विस्ट क्या है, जो कि ट्विस्ट है नहीं, लेकिन हमें लग रहा है कि यहाँ पे तो सिर्फ टाइम पूछा था क्रॉस करने का, लेकिन यहाँ पे पूछा था time in seconds taken by the slower train to cross the faster train is. भाई स्लोअर ट्रेन को फास्टर ट्रेन को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा? एक्चुअली ये कंफ्यूज करने के लिए दे रखा है, बात वही है भाई, फास्टर स्लोअर को क्रॉस करें या स्लोअर फास्टर को क्रॉस करें, टाइम तो उतना ही लगना है, है ना। जो भी हमने फॉर्मुलेज देखे यहाँ पे, जो भी हमने टेबल पे यहाँ पे फॉर्मुलेज देखे, उन सब में टाइम सिर्फ टी था, है ना। जो चेंजेस हो रहे थे वो स्पीड और लेंथ में हो रहे थे, डिस्टेंस में। तो टाइम तो कांस्टेंट है, वही रहता है, उससे मतलब नहीं है, ये बस आपको कंफ्यूज करने के लिए दे रखा है। सो वही सिनेरियो हम ड्रॉ करेंगे। ओके, सो दो ट्रेन्स है, ठीक है, ऑपोजिट डायरेक्शन का सिनेरियो दे रखा है, दोनों की स्पीड्स हमें गिवन है एंड उनकी लेंथ हमें गिवन है एंड टाइम हमसे पूछा है। तो वही distance equals to speed into time हम लगाएंगे। एंड इस केस में डिस्टेंस कितनी थी, हमने इलेवेंथ वाला क्वेश्चन किया था भाई, length of train plus length of object, मतलब लेंथ ऑफ दूसरी ट्रेन, आप कुछ भी मार्क कर सकते हो। अब स्पीड कौन सी कंसीडर करेंगे, speed of train one plus speed of train two. क्यों? क्योंकि ऑपोजिट डायरेक्शन में स्पीड्स ऐड होती हैं, ठीक है, equals to so speed of train plus speed of object, मैंने इसे ऑब्जेक्ट मान लिया, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय टाइम। सो हमें गिवन क्या क्या है, uh, उनकी लेंथ गिवन है, किलोमीटर्स में गिवन है। अब यूनिट्स का ध्यान रखना, 1.2 किलोमीटर्स प्लस 0.8 किलोमीटर्स, ठीक है, equals to speed of train कितनी है, ये भी किलोमीटर पर आवर में है, 70 प्लस 80, into T. अब क्योंकि लेंथ भी किलोमीटर्स में है एंड स्पीड भी किलोमीटर्स पर आवर में है, तो हमारा टाइम जो है वो आवर्स में आएगा, ठीक है। सो इसे सॉल्व करते हैं, ये दो किलोमीटर आ जाएगा, ये वन फिफ्टी इंटू टी, ठीक है। सो टाइम आ जाएगा two upon one fifty hours, ठीक है, ये आवर्स में आया है। एंड हमसे पूछा था time in seconds, so seconds में करने के लिए हम क्या करेंगे भाई, आवर्स को मिनट में करते हैं तो इंटू सिक्सटी करते हैं, सेकेंड्स में करना है तो फिर से इंटू सिक्सटी कर देंगे, ठीक है। सो जीरो से zero cancel, three times five, three times two and five times twelve. So twelve to twenty four, twenty four times two is forty eight seconds is your answer, option number B. Now question number 14. In what time will a train Rajdhani Express 140 meters long traveling at 90 kilometers per hour cross another train of length 160 meters moving in the opposite direction at 72 kilometers per hour? Okay, तो टाइम हमसे पूछा है कि कितने टाइम में राजधानी एक्सप्रेस जो कि 140 मीटर्स लंबी है, 90 किलोमीटर्स पर आवर की स्पीड से चल रही है, वो दूसरी ट्रेन को क्रॉस कर लेगी जो कि 160 मीटर्स लंबी है in the opposite direction, and the second train is moving with speed of 72 kilometres per hour, ठीक है। सो अब इसमें सारी सिचुएशंस गिवन है, जैसे हमने इलेवेंथ और थर्टींथ क्वेश्चन किया था, ठीक है। तो मैं बार बार, अ, फिगर नहीं ड्रॉ करूँगा, मैं डायरेक्ट फॉर्मूला लगाऊँगा। So distance equals to speed into time. अब तुरंत क्लिक होना चाहिए आपको कि राजधानी एक्सप्रेस एंड एक दूसरी ट्रेन की हम बात कर रहे हैं, तो मतलब लेंथ जो होगी वो ऐड होगी। ये ट्रेन जा रही है ना, ये दूसरी ट्रेन को क्रॉस कर रही है, तो जो डिस्टेंस है वो length of this train plus length of another train होगी। ओके, सो राजधानी एक्सप्रेस की लेंथ है 140 मीटर्स प्लस दूसरी ट्रेन की 160 मीटर्स, ठीक है। अब स्पीड कितनी है राजधानी एक्सप्रेस की 90 किलोमीटर्स पर आवर प्लस दूसरी वाली ट्रेन की 72 किलोमीटर्स पर आवर, ठीक है। एंड टाइम हमसे पूछा है, अब टाइम यहाँ पे सेकेंड्स में गिवन है ऑप्शंस, एंड जो डिस्टेंस है वो मीटर्स में गिवन है, तो वही ये स्पीड जो है इसे भी हमें चेंज करना पड़ेगा, ये किलोमीटर्स पर आवर तो हो नहीं सकती, तो इसे भी मैं मीटर पर सेकंड में पहले कन्वर्ट करूँगा। अब किलोमीटर्स पर आवर को मीटर पर सेकंड में करने के लिए मैंने आपको बताया था मल्टीप्लाई कर देते हैं हम फाइव बाई एटीन से, ठीक है, that's it. अब टाइम निकाल लो। अब ऐसे फॉर्मूलाज जब हमें याद हो जाते हैं ना तो क्वेश्चंस सेकंड्स में होते हैं एंड कैट में हमें टाइम ही सेव करना पड़ता है, तो इसलिए एक बार फाउंडेशन बिल्ड हो जाए तो जल्दी जल्दी कैसे क्वेश्चंस को करें उस पर ध्यान दिया करो, ठीक है। सो डिस्टेंस हो गया 300 metres equals to 90 plus 72, 162, ये किलोमीटर्स पर आवर है। अब ये मीटर पर सेकंड हो गया फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करके, multiplied by T. So 18 times 9 and T equals to 300 upon 9 into five ठीक है? So five times sixty and three times three three times twenty so twenty upon three ये आपका आ जाएगा six point six seven seconds option number C is your answer अब देखो कितनी जल्दी हुआ। बार बार डायग्राम थोड़ी बनाएँगे। अब सेम क्वेश्चन फिफ्टीन वाला, जिनको पूरा समझ में आ चुका है, वो अभी फिफ्टीन वाला क्वेश्चन अपने आप करेंगे वीडियो पॉज करके। और जिन्हें नहीं आया है, वो फिर से देख लो। A 250 meters long train running at the speed of 110 kilometers per hour crosses another train running in the opposite direction at a speed of 90 kilometers per hour in 9 seconds. What is the length in meters of the other train? Okay okay, अब यहाँ पे फिर से दो ट्रेन्स की बात की गई है। तो तुरंत जैसे ही मैंने यहाँ पर देखा कि दो ट्रेन्स की बात की गई है डिस्टेंस में लिख दूँगा L T plus L O और L T plus L O भी नहीं लिखूँगा मैं डायरेक्ट वैल्यूज़ लिखूँगा। तो 250 मीटर्स लंबी पहली ट्रेन थी एंड दूसरी ट्रेन की लेंथ हमसे पूछी है मैंने एक्स मान लिया। ठीक है? स्पीड कितनी कितनी थी? 110 और 90 की स्पीड से। भाई ये ऐड होगी या माइनस ऑपोजिट डायरेक्शन लिखा है मतलब ऐड होगी। So 110 multiplied by sorry plus 90 ठीक है? अब मल्टीप्लाइड बाय क्योंकि ये किलोमीटर्स पर आवर है एंड जो हमें टाइम है वो सेकंड्स में दे रखा है और डिस्टेंस भी मीटर्स में हमने पूछा है तो इस 90 किलोमीटर्स पर आवर और 110 किलोमीटर्स पर आवर इसको मुझे मीटर पर सेकंड में करना पड़ेगा। तो तुरंत कर दिया मैंने फाइव बाई एटीन से multiply and multiplied by time भी हमें गिवन है that is nine seconds ठीक है? So nine times two so two fifty plus x equals to ये आ गया two hundred into five by two so two से ये कैंसिल हंड्रेड आ जाएगा and two fifty plus x equals to five hundred और एक्स आ जाएगा हमारा two hundred and fifty metres so option number B is your answer अब देखो, पहले हमने टॉपिक सीखा था और अब जैसे ही हमने फॉर्मूले हमें याद हो गए, कौन सी डिस्टेंस कौन सा स्पीड लेना है तो देखो within ten to fifteen seconds I guess अगर मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा तो आप भी कर सकते हो। So this is the way we progress है ना? So that is it for this video these were the solutions from 11 to 15 I hope आपके समझ में आया होगा। कोई भी प्रॉब्लम हो तो उससे कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। एंड अगर वीडियो अच्छी लगी so do not forget to like share and subscribe to our channel and thank you so much for watching.